HTC ने किया है दोस्तों एक नया फ़ोन लॉन्च जिसका नाम है HTC U ultra। तो जानिए दोस्तों ये फ़ोन है कैसा, क्या है इसकी स्पेक्स, क्या प्राइस पे लॉन्च हुआ है और क्या आपको लेना चाहिए या नहीं। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ ऋषभ और आप देख रहे हैं ऋषभ टेक।
इससे पहले कि हम ये वीडियो स्टार्ट करें, इस आदमी के लिए जितनी हो सके उतनी ज़ोर से तालियां बजा दो। अरे अभी तक नहीं बजाई भाई, मजाक थोड़ी ना कर रहा हूँ, सीरियसली इन्होंने आज बहुत अच्छा काम किया। क्यों पागल हो रहा हूँ इस आदमी के पीछे, क्यों ज़मीन पे लौट रहा हूँ? तो इसलिए तो बोलता हूँ वीडियो पूरा देखो। तो आज ये चीज़ मैं वीडियो के एंड में बताने वाला हूँ कि इन्होंने क्या किया है और क्या है जियो प्राइम मेंबरशिप। और अगर ये सब बातें आपको जाननी है तो ये वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, क्योंकि अभी मैं ये बात नहीं बताने वाला। तो बैक टू टॉपिक, आज हम बात करने वाले हैं HTC U play और u ultra के बारे में।
HTC u play और u ultra बहुत दिनों पहले लॉन्च हो चुके हैं वर्ल्ड में।
सबसे पहले अगर हम HTC U ultra की बात करूं तो इसमें जो मेन फीचर दिया गया है वो है इसका डुअल डिस्प्ले। डुअल डिस्प्ले का मतलब अगर आपने एल जी वी ट्वेंटी का नाम सुना होगा तो आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ, और अगर नहीं समझे होंगे तो आप गूगल पे जाके सर्च कर सकते हैं। बैक टू टॉपिक, 5.7 इंच का क्वाड एच डी डिस्प्ले दे दिया गया है, प्राइमरी डिस्प्ले जो है, और जो सेकेंडरी डिस्प्ले जो है उसके जस्ट ऊपर में लगा रहता है वो 2.4 इंच का रेजोल्यूशन बताने लायक है नहीं, छोड़िए हटाइए। बात करूँ दोस्तों कि इसके अंदर है क्या, मतलब कि HTC ने डाला क्या है इस फ़ोन के अंदर, तो आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 821। अच्छा मुझे एक बात बताइए, क्या हम 2016 में जी रहे हैं? तो क्यों भाई स्नैपड्रैगन 821 क्यों? मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि स्नैपड्रैगन 821 बहुत बेकार चिप है, मैं तो ये भी बोलता हूँ आज की डेट में इससे बेस्ट मोबाइल चिप आपको मिल नहीं सकता। जो फ़ोन्स या कंपनी को जो चिप मिलेगी वो तो लगाएंगे ही। रैम की बात करूँ तो आपको चार जी बी की रैम इस फ़ोन के साथ मिल जाएगी। चौंसठ और एक सौ अट्ठाईस जी बी की स्टोरेज ऑप्शंस में आपको ये मिल जाता है। तीन हज़ार एम एच की, तीन हज़ार एम एच की बैटरी है जो कि मेरे ख्याल से कुछ खास होने वाली नहीं है, ज़्यादा टिकने वाली भी नहीं है। टाइप सी पोर्ट होने वाला है।
अगर दोस्तों कैमरा की बात करूँ तो सेम कैमरा होने वाला है, यानी कि सेम सेंसर साइज जो है वन अपॉइंट टू पॉइंट फोर का, और अपर्चर है एफ वन पॉइंट एट जो कि आपको जो कि आप लोगों को मिल जाता था HTC 10 में। तो कैमरा में तो कुछ इम्प्रूवमेंट की नहीं गई है, वही कैमरा लेज़र ऑटोफोकस वाला, ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइज़र वाला और कुछ और कैमरा फंक्शंस के साथ सेम कैमरा जो HTC 10 में था। कैमरा तो बहुत अच्छा था कह सकते हैं, कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी थी। HTC ने जितने भी फ्लैगशिप फ़ोन्स हैं उनमें कैमरा क्वालिटी आपको अच्छी मिल जाती है, पर कंपटीशन इतनी है ना भाई, क्या बताऊँ। माना कि इसका कैमरा बहुत अच्छा है। अच्छा तो चलो मुझे ये बात बताओ, क्या आईफोन 7 से अच्छा है?
क्या गैलेक्सी एस सेवन से अच्छा है या फिर जो नया गैलेक्सी लॉन्च होने वाला है एस एट उससे अच्छा होने वाला है? तो कुछ कहने की बात नहीं है, आप समझ गए होंगे कि कंपटीशन कितना है।
ये तो हो गई HTC U ultra की स्पेसिफिकेशंस। इसके सिवाय HTC ने एक और फ़ोन लॉन्च किया जिसका नाम है HTC U play। ये भी एक इसी का छोटा भाई टाइप से समझ सकते हैं आप, थोड़ी कम प्राइस में लॉन्च किया है। हीलियो पी टेन चिप के साथ आता है। इसमें भी चार जी बी की रैम है, सोलह मेगापिक्सल का रियर कैमरा, 5.2 इंच की फुल एच डी डिस्प्ले के साथ आता है, जिसके ऊपर कोटिंग है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास की। बत्तीस जी बी चौंसठ जी बी की वेरिएंट में आता है। जो बत्तीस जी बी वाला है उसमें तीन जी बी रैम मिलती है, चौंसठ जी बी वाले में चार जी बी रैम मिलती है। Two hundred fifty six G B तक एक्सपेंडेबल है और हाइब्रिड सिम स्लॉट मिल जाता है आपको। चार्जिंग टाइप आपको टाइप सी मिलती है और जो बैटरी दी गई है वो पच्चीस सौ एम एच की मिल जाती है आप लोगों को। तो ये थी इसकी स्पेक्स। और लास्ट एंड फाइनल आप लोगों को बताना चाहूँगा मेरा ओपिनियन। तो सो दोस्तों, अगर आप HTC की फ़ैन हैं तो दो मिनट के लिए अपने कान बंद कर लीजिए, क्योंकि अभी मैं बहुत बुरी बुरी गालियाँ बकने वाला हूँ दोनों फ़ोन को। तो दो मिनट के लिए प्लीज़ कान बंद कर लो। और वो लोग जो इस वीडियो को डिसलाइक करने वाले हैं और या फिर कुछ घटिया कमेंट करने वाले हैं, वो तो प्लीज़ यहाँ से चले जाओ, क्योंकि ये आपके लायक वीडियो है नहीं। दोस्तों, मैं ऐसा इसलिए नहीं बोलता क्योंकि मुझे इन कंपनियों से खुन्नस है। आप लोगों को प्राइस बता देता हूँ दोनों फ़ोन की, तो आप भी लोगों को ये बात समझ में आ जाएगी कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। So H T C U play की जो कीमत है वो है थर्टी नाइन थाउजेंड, इंडिया में आज लॉन्च हुआ है। और जो H T C U ultra है उसकी कीमत है लगभग लगभग साठ हज़ार। बस अब इससे ज़्यादा कुछ कहूँगा नहीं। अगर दोस्तों अगर आपको साठ हज़ार रुपये खर्च भी करने हैं ना, तो थोड़ी देर रुक जाओ यार, दो तीन महीनों में गैलेक्सी एस एट लॉन्च होने वाला है और ट्रस्ट मी कि वो बेस्ट फ़ोन होने वाला है 2017 का। बस अब वीडियो को एंड करते हैं और लेता हूँ आप लोगों से अलविदा। और जियो ने तो कमाल ही कर दिया। एक बार अगर आप मुझे मानते हैं तो एक बार और तालियां बजा दो। अगर आपको जियो से रिलेटेड कुछ और जानकारी चाहिए या फिर वीडियो चाहिए या फिर मैं एक्सप्लेन करूँ जियो के प्राइम मेंबरशिप का मतलब क्या है, तो कमेंट कर दीजिएगा, मैं ज़रूर से आप लोगों के लिए वो वीडियो बना दूंगा। सो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, पसंद नहीं आया तो कहीं जाइए मत। बहुत सारे वीडियोस डाले हुए हैं मैंने इस चैनल पे, उन्हें देखिए, शायद वो अच्छा लग जाए और उन्हें लाइक कीजिए। सो थैंक यू दोस्तों, thank you so much for watching.